नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel simple way study पर स्वागत है। दोस्तों, एक नई वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में हम 20 अप्रैल 2024 के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को देखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर daily current affairs का रिवीजन क्विज चालू किया है, जिसको आप टेलीग्राम चैनल पर जा करके लगा सकते हैं। ठीक है, उसमें आपको डेली 10 क्वेश्चंस दिए जाते हैं। ठीक है, तो आप उसका जो है तो आप उसको अटेम्प्ट करके जो भी आपका स्कोर बन, बनता है उसको कमेंट बॉक्स में वीडियो के जरूर लिखिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, भारतीय नौसेना के लिए किसने स्पेस विकसित किया है? तो ये डीआरडीओ ने विकसित किया है। रक्षा विभाग के सचिव और डीआरडीओ के अध्यक्ष डॉक्टर समीर वी कामत ने केरल के इदुक्की के कुलमाबू में under water acoustic research facility में ध्वनिक विशेषता एवं मूल्यांकन के लिए एक अत्याधुनिक सबमर्सिबल प्लेटफॉर्म, जिसे शॉर्ट में स्पेस कहा जा रहा है, तो इसको लॉन्च किया है। डीआरडीओ की नौसेना भौतिक और महासागरीय प्रयोगशाला द्वारा स्थापित स्पेस को जहाज़ों, पनडुब्बियों और हेलीकॉप्टरों सहित विभिन्न प्लेटफॉर्मों पर भारतीय नौसेना के लिए निर्धारित सोनार प्रणाली के लिए एक प्रमुख परीक्षण और मूल्यांकन केंद्र के रूप में डिजाइन किया गया है। तो ये जो स्पेस है वो सोनार टेक्नोलॉजी का परीक्षण और मूल्यांकन करने के लिए डिजाइन किया गया है भारतीय नौसेना के लिए, और इसे डीआरडीओ ने विकसित किया है। अप्रैल 2024 में किस राज्य के मशहूर तिरंगा बर्फी को जीआई टैग दिया गया है? तो ये उत्तर प्रदेश की वाराणसी के मशहूर तिरंगा बर्फी को जीआई टैग दिया गया है। 16 अप्रैल 2024 को भारत की आज़ादी से जुड़ी वाराणसी की तिरंगा बर्फी को जीआई टैग प्रदान किया गया। इसके साथ ही वाराणसी के एक अन्य उत्पाद ढलुआ मूर्ति धातु शिल्प, जिसे मेटल कास्टिंग क्राफ्ट भी कहते हैं, को जीआई टैग भी दिया गया। इसके साथ ही बनारस क्षेत्र से कुल 34 उत्पादों को जीआई टैग मिल चुका है, जो कि उत्तर प्रदेश के कुल 75 उत्पादों को जीआई टैग मिल चुका है। ठीक है, जो किसी भी राज्य द्वारा प्राप्त सर्वाधिक जीआई टैग हैं। तो सर्वाधिक जीआई टैग किस राज्य को मिले हैं? तो उत्तर प्रदेश को मिले हैं 75। ठीक है, उसके बाद दूसरे नंबर पर कौन है? तो इस सूची में दूसरे नंबर पर तमिलनाडु है। ठीक है, तमिलनाडु दूसरे सर्वाधिक जीआई टैग मिले हैं। अप्रैल 2024 में टाइम मैगजीन ने विश्व की 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में भारत की किस मशहूर अभिनेत्री को शामिल किया है? तो इसमें आलिया भट्ट को शामिल किया है। टाइम मैगजीन ने 17 अप्रैल 2024 को दुनिया के 100 प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची जारी की। ठीक है, इस सूची में देश विदेश की कई मशहूर हस्तियों को शामिल किया गया है। इसमें एक्टर आलिया भट्ट, ठीक है, तो ये भारत से एक्टर आलिया भट्ट और रेसलर साक्षी मलिक को भी शामिल किया गया है। तो भारत से इसमें दो लोग शामिल हैं, आलिया भट्ट और साक्षी मलिक। इस, इस बार की टाइम मैगजीन में 15 आर्टिस्ट, 15 टाइटन्स, 16 आइकन्स, 24 लीडर्स और 15 इनोवेटर्स और 15 पायनियर्स को शामिल किया गया है।
इस सूची में भारतीय मूल की भी कई हस्तियों को शामिल किया गया है, जिनमें वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष अजय बंगा, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला और अभिनेता देव पटेल को शामिल किया गया है। तो ये भारतीय मूल के लोग हैं। इस सूची में दिवंगत रूसी विपक्षी नेता एलेक्सी नवलनी की पत्नी यूलिया नवलनाया को भी जगह दी गई है। L G B T Q plus समुदाय के कल्याण पर भारत सरकार द्वारा गठित समिति के प्रमुख कौन हैं? तो राजीव गौबा की अध्यक्षता में इस समिति का गठन किया गया है। भारत सरकार ने L G B T Q plus समुदाय के कल्याण पर केंद्रित गृह सचिव राजीव गौबा की अध्यक्षता में एक समिति गठित की है। यह समिति जो है सुप्रियो सुप्रियो चक्रवर्ती बनाम भारत सरकार मामले 2023 में उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए सुझाव के आधार पर इस समिति का गठन किया गया है। सुप्रियो चक्रवर्ती बनाम भारत सरकार मामला 2023 क्या है? तो इसमें विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन को इस आधार पर उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी गई थी कि यह कानूनी समलैंगिक विवाह कि यह कानून समलैंगिक विवाह की अनुमति नहीं देता, ठीक है। और इसमें कहा गया कि यह संविधान के अनुच्छेद चौदह के तहत प्रदत्त मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है, ठीक है। तो इस कानून को इस आधार पर चुनौती दी गई थी, ठीक है। और इसके फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को सही माना कि ये जो है मौलिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को एक सलाह दी कि आप जो है L G B T Q सब कि आप जो है L G B T Q plus समुदाय के लोगों के अधिकारों के लिए जो है एक समिति बनाए हैं, एक समिति बनाएं जो इस पर विचार करे कि उनको कौन-कौन से अधिकार दिए जा सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए ये समिति अब गठित की गई है। पूरे भारत में समान नागरिक संहिता लागू नहीं है। भारत में अलग-अलग धर्मों के लिए अलग-अलग पर्सनल लॉ लागू है, ठीक है। तो ये शादी ब्याह से संबंधित मामले होते हैं वो अलग-अलग धर्मों के लिए अलग-अलग कानूनों से, से संचालित होते हैं। तो हिंदुओं के लिए तो हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन है, जिसमें हिंदू, सिख, जैनों, जैन और बुद्ध, तो इन सभी लोगों के जो मामले हैं वो इसके तहत आते हैं। भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, तो ये ईसाई लोगों के लिए, ठीक है। और मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत आवेदन अधिनियम उन्नीस सौ सैंतीस, तो इसके तहत मुसलमानों के शादी विवाह नियंत्रित किए जाते हैं। पारसियों यानी पारसी विवाह और तलाक अधिनियम 1936, तो इस, इसके द्वारा पारसियों के लिए नियम बनाए गए हैं, ठीक है। जबकि अगर कोई एक, एक धर्म से दूसरे धर्म में, एक धर्म का व्यक्ति दूसरे धर्म से अगर कोई शादी करना चाहता है या वो किसी धर्म को नहीं मानता है, तो वो विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत अपना विवाह रजिस्टर करा सकता है। अप्रैल 2024 में दुर्गम क्षेत्रों में बेहतर सैनिक स्वास्थ्य तकनीकी हेतु सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा ने किसके साथ साझेदारी की है? तो ये आईआईटी कानपुर के साथ साझेदारी की है।
18 अप्रैल 2024 को सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी कानपुर के साथ सहयोगात्मक अनुसंधान और प्रशिक्षण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते पर सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल दल दलजीत सिंह और आईआईटी कानपुर के कार्यवाहक निदेशक प्रोफेसर एस गणेश ने हस्ताक्षर किए। इसके तहत दुर्गम क्षेत्रों में सैनिकों के सामने आने वाली स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से निपटने के लिए अनुसंधान करेंगे और नई तकनीकी विकसित करेंगे। अप्रैल 2024 में किस पूर्वी एशियाई देश में बृहद स्तर पर जलवायु बृहद स्तर पर ज्वालामुखी विस्फोट की घटना देखी गई? तो ये इंडोनेशिया में देखी गई। इंडोनेशिया के उत्तरी सुलावेसी प्रांत में स्थित माउंट रोआंग में 16 अप्रैल 2024 की रात को प्रथम ज्वालामुखी विस्फोट हुआ। ठीक है, तो माउंट रोआंग में ज्वालामुखी विस्फोट देखने को मिला है, जबकि 17 अप्रैल को लगातार चार विस्फोट और हुए, जिसके कारण हजारों हजारों लोगों को यहाँ से विस्थापित किया गया। 2000 इससे पहले 2018 में इंडोनेशिया के अनाक क्राकाताऊ ज्वालामुखी में भी विस्फोट देखने को मिला था, जिससे सुमात्रा और जावा तटों पर सुनामी देखने को मिली थी। प्रशांत रिंग ऑफ फायर क्या है? ठीक है, तो ये जो इंडोनेशिया है वो प्रशांत रिंग ऑफ फायर क्षेत्र में स्थित है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर ज्वालामुखी देखने को मिलते रहते हैं। तो प्रशांत रिंग ऑफ फायर क्या है? तो प्रशांत महासागर के चारों ओर टेक्टोनिक फॉल्ट लाइनों की श्रृंखला को प्रशांत रिंग ऑफ फायर कहते हैं। ठीक है, तो जहाँ पर दो प्लेटें आपस में एक दूसरे से मिलती हैं उसे कहते हैं टेक्टोनिक फॉल्ट लाइन। ठीक है, तो इनमें जो है टकराव के कारण हलचल होती है। इसे प्रशांत रिम या सर्कल प्रशांत इसे प्रशांत रिम या सर्कल पैसिफिक बेल्ट भी कहा जाता है। पृथ्वी के तीन चौथाई या लगभग पिछहत्तर परसेंट ज्वालामुखी रिंग ऑफ फायर में पाए जाते हैं या रिंग ऑफ फायर के किनारे स्थित हैं। पृथ्वी के नब्बे परसेंट भूकंप इसी क्षेत्र में देखने को मिलते हैं, क्योंकि जब प्लेटें टकराती हैं तो उससे भूकंप उत्पन्न होते हैं। इंडोनेशिया इसी क्षेत्र में स्थित है जहां करीब 120 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी स्थित हैं। ठीक है, तो अभी माउंट रुआंगा में हुआ है विस्फोट इंडोनेशिया में। बीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 कहाँ आयोजित की जा रही है? ठीक है, तो इसका आयोजन किया गया बिश्केक में। ठीक है, कहाँ पर? बिश्केक में। तो इसके बारे में हम पहले देख चुके हैं, लेकिन ये प्रतियोगिता अब पूरी हो गई है। ठीक है, तो अब इसमें भारत ने जो है तो भारतीय कुश्ती टीम ने बीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कुल नौ पदक जीते हैं, जिसमें चार रजत पदक और पाँच कांस्य पदक शामिल हैं। ठीक है, पाँच कांस्य पदक जीते हैं और चार रजत पदक। बीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन 11 से 16 अप्रैल 2024 तक किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में किया गया। इसमें पुरुष और महिला दोनों वर्गों को मिलाकर के कुल 30 भारतीय पहलवानों ने प्रतिभाग किया। ठीक है, अब इसमें किस किस ने पदक जीते हैं, तो यहाँ पर ये पूरी सूची आपको दी गई है। इसमें आप देख सकते हैं कि कुल नौ पदक विजेता कौन है, तो उदित हैं, इन्होंने रजत पदक जीता है। राधिका महिला वर्ग में रजत पदक, अंजू महिला वर्ग में रजत पदक, हर्षिता महिला वर्ग में रजत पदक, अभिमन्यु पुरुष वर्ग में कांस्य पदक, विक्की पुरुष वर्ग में कांस्य पदक, शिवानी पवार ये महिला वर्ग में कांस्य पदक, अमित पंघाल इन्होंने भी कांस्य पदक जीता है महिला वर्ग में, मनीषा ने भी कांस्य पदक जीता है। ठीक है, तो दो तरीके से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि इस चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ हुआ है, इसमें भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं, या तीसरा प्रश्न बनेगा तो ऐसे किसी एक खिलाड़ी का नाम दे दिया जाएगा कि ये किस खेल से संबंधित है। तो इस तरीके से आपके प्रश्न बन सकते हैं। स्काई ट्रैक्स अवार्ड द्वारा किस हवाई अड्डे को विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा माना गया है? तो 2024 में ये पुरस्कार दिया गया है हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कतर को। ठीक है, कतर के दोहा में स्थित हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को प्रतिष्ठित Skytrax world airport award से लगातार दूसरे वर्ष लगातार दूसरे वर्ष विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा नामित किया गया। ठीक है, तो पिछले वर्ष 2023 में भी इसको जो है सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार मिला था और अब 2024 में भी इसको लगातार दूसरे वर्ष मिला है। और यह अवार्ड जर्मनी में फ्रैंकफर्ट में पैसेंजर टर्मिनल एक्सपो 2024 में आयोजित एक समारोह में प्रदान किए गए। इसके अलावा भारत के हवाई अड्डे को भी एक अवार्ड मिला है, तो इसमें हैदराबाद का GMR Hyderabad international airport limited को स्काई ट्रैप द्वारा भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट स्टाफ 2024 का पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, तो हैदराबाद के इंटरनेशनल एयरपोर्ट को भी एक अवार्ड मिला है इसमें, तो ये सूची आप याद रखिएगा। अप्रैल 2024 में भारत ने किस देश को ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइलों का पहला खेप भेजा है? ठीक है, तो ये फिलीपींस को भेजा है पहली खेप। भारत ने 19 अप्रैल 2024 को ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइलों का पहला सेट फिलीपींस रवाना किया। भारत और फिलीपींस के बीच 2022 में इस हथियार प्रणाली को लेकर के 375 मिलियन अमेरिकी डॉलर का सौदा किया गया था। ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल क्या है, तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो इसे भारत में ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड द्वारा तैयार किया जाता है। ठीक है, जो भारत और रूस का एक जॉइंट वेंचर है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में की गई थी और इसको जो है डीआरडीओ, भारत के डीआरडीओ और इसको भारत के डीआरडीओ, ठीक है, और रूस के एनपीओ मशीनो स्ट्रोनी स्ट्रोयेनियो ने मिलकर के विकसित किया। ठीक है, और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। ब्रह्मोस मिसाइल का जो नाम है वो भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मस्कवा नदी के नाम पर इसका नाम ब्रह्मोस रखा गया है। इस मिसाइल की स्पीड कितनी है, तो 2.8 मैक इसकी स्पीड है, जो ध्वनि की गति से लगभग तीन गुना ज़्यादा है और इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर तक है। ठीक है, इस मिसाइल को पनडुब्बियों, जहाज़ों और विमानों आदि से लॉन्च कर दुश्मन के टारगेट को नस्तनाबूद किया जा सकता है। ठीक है, तो इसके अलग अलग वेरिएंट है। इसे हवा से भी लॉन्च किया जा सकता है, सतह से भी लॉन्च किया जा सकता है और जल में पनडुब्बी से भी लॉन्च किया जा सकता है। यह 10 मीटर की ऊंचाई पर उड़ान भरने की क्षमता की वजह से रडार की पकड़ में नहीं आता है। तो जितना ज़्यादा ऊंचा उड़ेगा उतना ही रडार की पकड़ में आएगा। लेकिन ये क्या है कि काफ़ी नीची सतह पर, जो लगभग 10 मीटर की ऊंचाई पर ही उड़ने में सक्षम है, तो इससे ये रडार की पकड़ में नहीं आता है। यह मिसाइल 200 किलोग्राम के बार हेड यानी कि हथियार ले जाने में सक्षम है और ये मिसाइल फायर एंड फॉरगेट यानी दागो और भूल जाओ सिद्धांत पर काम करती है। अप्रैल 2024 में भारत के किस राज्य में बर्ड फ्लू बर्ड फ्लू के मामले सामने आए? तो केरल में मामले सामने आए हैं। केरल के अल्लापुजा जिले के तो केरल के अल्लापुजा जिले के एंडथुआ एंडथुआ और चेरुथाना चेरुथाना में हजारों बतखें अत्यधिक रोगजनक avian influenza H five N one virus से संक्रमित पाई गई। ठीक है, और इसको लेकर के हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने भी चेतावनी जारी की थी। अलपुजा जिले में बर्ड फ्लू का नवीनतम मामला 12 अप्रैल 2024 को सामने आया। ठीक है, और संक्रमित पक्षियों के शवों को परीक्षण के लिए राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा रोग राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान भोपाल में भेजा गया, जहां पर ये मामले सामने आए हैं। पिछले तीन वर्षों में इस क्षेत्र में बर्ड फ्लू की ये चौथी घटना देखने को मिली है। इससे पहले 2021, 22 और 23 में भी इस क्षेत्र में ये घटना देखने को मिली थी। ठीक है, पिछले दिनों अमेरिका में भी बर्ड फ्लू के मामले सामने आए थे। तो अमेरिका में पहली बार ये गाय और बकरियों में भी ये वायरस देखने को मिला था। एवियन इन्फ्लुएंजा या बर्ड फ्लू की बात करें तो सबसे पहले ये 2003 में वियतनाम में देखा गया था। भारत में ये पहली बार फरवरी 2006 में महाराष्ट्र के नवापुर में एक पोल्ट्री फार्म में दर्ज किया गया था। ठीक है, तो ये नागपुर नहीं है, नवापुर है। एबियना एवियन एवियन इन्फ्लुएंजा जिसे H five N one virus भी कहते हैं या बर्ड फ्लू, ठीक है, ये पक्षियों की एक बीमारी है। यह स्वाभाविक रूप से दुनिया भर में जंगली पक्षियों में पाई जाती है। ठीक है, संक्रमित पक्षी अपनी लार स्ले संक्रमित पक्षी अपनी लार, श्लेष्मा और मल के माध्यम से इसको फैलाते हैं। ठीक है, सामान्यतः ये बीमारी मनुष्यों में नहीं फैलती है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति इस वायरस से तब तक लेकिन कोई व्यक्ति इस वायरस से तब संक्रमित हो सकता है जब वायरस उस व्यक्ति की आंखों, नाक या मुंह के माध्यम से उसके शरीर में चला जाए। ठीक है, अगर ये वायरस से कोई व्यक्ति अगर संक्रमित हो जाता है तो उसमें मृत्यु की दर बहुत ही उच्च देखने को मिलती है। ठीक है, तो अगर मान लो लगभग सौ मामले हैं तो उसमें से लगभग फिफ्टी परसेंट यानी कि पचास मामलों में मृत्यु देखने को मिलती है। तो ये काफ़ी खतरनाक बीमारी है। सामान्यतः ये मनुष्यों में नहीं फैलती है, लेकिन कभी-कभी अपवाह स्वरूप फैल सकती है।
अब हम अन्य महत्वपूर्ण खबरें देख लेते हैं। तो इसमें पहली खबर है, दुनिया में पहली बार पूरी तरह से कृत्रिम बुद्धिमत्ता के माध्यम से बनाई गई मॉडल और प्रभावशाली हस्तियां ए मिस एआई नामक सौंदर्य प्रतियोगिता में प्रतिस्पर्धा करेंगी। तो अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काफ़ी तेज़ी से विकसित हो रहा है, ठीक है। तो इसके माध्यम से जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जो मॉडल और प्रभावशाली हस्तियां बनाई जाती हैं तो उनकी मिस प्रतियोगिता यानी कि सुंदरी प्रतियोगिता तो ये 10 मई को जो है ऑनलाइन आयोजित की जाएगी, ठीक है। और इसको और इसमें जो है बीस हज़ार डॉलर की पुरस्कार राशि रखी गई है। तो ये पहली बार होगा कि कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित मॉडल इस मिस एआई प्रतियोगिता में भाग लेंगे। मुंबई इंडियंस के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा ने हाल ही में अपना ढाई सौवां आईपीएल मैच खेला, ठीक है, और वह ऐसा करने वाले दूसरे खिलाड़ी बने हैं, ठीक है। इनसे पहले एम एस धोनी ने इनसे ज़्यादा मैच खेले हैं, जिन्होंने अब तक दो सौ छप्पन मैच खेले हैं, ठीक है, और ढाई सौ मैच खेलने वाले दूसरे खिलाड़ी बने हैं रोहित शर्मा। तो दोस्तों ये थे हमारे 20 अप्रैल 2024 के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और बेल आइकन जरूर दबाइए जिससे आपको टाइम पर नोटिफिकेशन मिले, ठीक है। और आप कमेंट के माध्यम से अपना फीडबैक भी हमें ज़रूर दीजिए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक और स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में इस वीडियो को शेयर करिए, जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचने में मदद मिले और ऐसे ही वीडियो आगे भी लाने में हमें मदद मिले, ठीक है। और आप जो है डेली क्विज जा करके और आप जो है इसका रिवीजन करने के लिए टेलीग्राम चैनल पर डेली क्विज भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसका और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।